Hello dear friends, welcome to shobhit agarwal classes and my dear students. How are you? I hope all of you are great and doing well in this critical situation of COVID-19. तो आज का जो टॉपिक है synthesis है और ये video नंबर सिक्स सेवन है, सॉरी सेवन है। इससे पहले मैं इससे पहले छः वीडियो अपलोड कर चुका हूँ synthesis से रिलेटेड। हमारा जो टॉपिक चल रहा है synthesis में वो चल रहा है किस तरीके से हम सिंपल सेंटेंस, जो सिंपल सेंटेंस जैसे दो से ज़्यादा जब सेंटेंस हमारे पास आते हैं उन्हें कंबाइंड करके हम किस तरीके से एक सिंपल सेंटेंस बनाते हैं, वो टॉपिक चल रहा है। अलग-अलग इसके रूल्स होते हैं। तो इससे पहले मैंने कई वीडियो, छः वीडियो अपलोड कर चुका हूँ अलग-अलग रूल्स से रिलेटेड और उनसे रिलेटेड एक्सरसाइज की भी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, वो भी देख लीजिएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जिसने वो वीडियो नहीं देखी है। तो आज का जो टॉपिक है किस तरीके से हम adjective का यूज़ करके conjunction के एंड का, conjunction में एंड का यूज़ करके हम synthesis कर सकते हैं। आपके सामने मेरा इंट्रोडक्शन भी है, उसे आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समय ना वेस्ट करते हुए। तो जो टॉपिक है आपके सामने, जैसे स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, by using adjective conjunction and. तो देख लीजिएगा इसका कि रूल क्या है। ये सबसे easy, one of the easiest rule in synthesis. अगर synthesis में कहूँ तो सबसे ज़्यादा जो इजी रूल है वो यही है। आप सेंटेंस करने में आपको काफ़ी इजी रहेगा और ये वीडियो देखने के बाद भी अपनी कॉपी में आप नोट भी करते रहना। और इसकी जो एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज नंबर 23 है, आपको न्यू स्टाइल में वो एक्सरसाइज करनी है, उसका सॉल्यूशन आपको कल प्रोवाइड करा दूंगा। यदि दिए हुए, देखिए क्या रूल है, यदि दिए हुए दोनों वाक्यों में से दूसरे वाक्य में पहले वाक्य के सब्जेक्ट तथा ऑब्जेक्ट में से संबंधित, ऑब्जेक्ट से संबंधित adjective दिया है, मतलब हमारे पास दो वाक्य होंगे, एक यहाँ पर हो गया वाक्य, एक वाक्य हो गया। तो क्या बता रहा है कि वो पहले वाक्य के सब्जेक्ट तथा ऑब्जेक्ट से संबंधित, इस वाक्य में जो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होगा इससे संबंधित इस वाक्य में कोई adjective दिया रहेगा, तो उस adjective को संबंधित सब्जेक्ट से पहले, मतलब यहाँ पर जो adjective होगा जिसके बारे में बात की हुई है यहाँ पर, तो उसी से पहले उसे रख देते हैं। इस तरह इस वाक्य की जो क्रिया होती है वो समाप्त हो जाती है और हमारा सिंपल सेंटेंस बन जाता है। आपके सामने एग्जाम्पल है, इससे आप इजी समझ जाएंगे। I met a man, the man was blind. तो क्या रूल है हमारे सामने, दिए हुए दोनों वाक्य, एक ये वाक्य हो गया, एक ये वाक्य हो गया, दूसरे वाक्य में मतलब कि दूसरा वाक्य में पहले वाक्य के सब्जेक्ट या तो इसके बारे में या इस सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट, या तो इसके बारे में या इसके बारे में कोई adjective दिया है। adjective क्या है? ब्लाइंड। कोई adjective दिया है तो उस adjective से संबंधित शब्द से पहले रख देते हैं। तो ये ब्लाइंड जिसके बारे में बात हो रही है तो जो संबंधित सब्जेक्ट होगा उससे पहले उसे रख देंगे। जैसे कि जिसके बारे में बात की हुई है उससे पहले रख देते हैं। इससे क्या होगा, इस वाक्य की क्रिया जो होगी वो समाप्त हो जाएगी और वाक्य हमारा एक हो जाएगा। सबसे पहले हमें भी पता होना चाहिए adjective होता क्या है। adjective क्या होता है? जो किसी noun की विशेषता बताए। जैसे कि ही वाज ए मैन, वह एक व्यक्ति है। He was a blind man, वह एक अंधा व्यक्ति है। तो क्या हुआ, ये ब्लाइंड क्या हुआ, उस आदमी की विशेषता बताई गई ब्लाइंड। तो जिसकी विशेषता बताई जाती है, जो शब्द विशेषता बताने वाले शब्द होते हैं वो होता है adjective. देख लीजिएगा क्या सेंटेंस बना। यस्टरडे ऐसे ही रहेगा, I met a blind man. अब ये मैन जो था, ये मैन, इसकी विशेषता बताई गई थी ब्लाइंड, तो यहाँ पर ये ब्लाइंड आ गया। तो देखिए दोनों वाक्य हमारा एक भी हो गया और सेंस भी चेंज नहीं हुई। देखिए और एग्जाम्पल देख सकते हैं, I saw a beggar, he was weak, he was blind, he was disabled also. तो इस बेगर की विशेषता, इस बेगर की विशेषता वीक भी है, ब्लाइंड भी है, डिसेबल्ड भी है। तो हम क्या करेंगे इसमें भाई, पहले वाक्य में जो दूसरे वाक्य होंगे उसमें या तो सब्जेक्ट की विशेषता दी जाएगी, ऑब्जेक्ट की विशेषता। इसमें ऑब्जेक्ट की विशेषता दी गई है, तो ये सारे जो वर्ड्स हैं ये हम इस ऑब्जेक्ट से पहले लगा देंगे, बेगर से पहले। आई सा, देख लीजिएगा कैसे बना है, I saw a weak, blind and disabled beggar. देख लीजिएगा, एक बात ध्यान रखना हमेशा, जैसे दो वर्ड जैसे वीक और ब्लाइंड, दो हमने कोमा यूज कर दिया, फिर बाद में जो वर्ड है तीसरी बार कोमा यूज ना करके हम एंड लिख देते हैं। आई होप कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर होगी होगी adjective वाली। अब किस तरीके से हम conjunction का यूज करके हम वाक्य को एक करेंगे। देखिए हमारे पास दो वाक्य दिए रहेंगे, दो वाक्य के सब्जेक्ट अलग अलग, परंतु प्रेडिकेट क्या होता है। देखिए एक सब्जेक्ट, एक वाक्य के दो पार्ट होते हैं। प्रेडिकेट एक होता है सब्जेक्ट का पार्ट और एक होता है ऑब्जेक्ट का पार्ट। मतलब वर्ब के बाद का जो पार्ट होता है वो प्रेडिकेट कहा जाता है। जो वर्ब के बाद का पार्ट है वो प्रेडिकेट है, ये बात ध्यान रखना। तो यहाँ पर क्या बताया हुआ है, यदि दो वाक्यों में सब्जेक्ट अलग अलग हैं, प्रेडिकेट समान हो तो सब्जेक्ट को एंड से जोड़ें तथा प्रेडिकेट के केवल एक ही प्रयोग किया जाएगा। मतलब ये बात ध्यान रखना, यदि दोनों वाक्य के सब्जेक्ट एक हैं और उसका जो बाद वाला हिस्सा है वो एक है, मतलब दोनों के सब्जेक्ट सॉरी अलग-अलग हैं और बाद वाला जो हिस्सा है वो समान है, तो क्या करेंगे, जो सब्जेक्ट होगा सिर्फ उसे एंड से जोड़ देंगे और जो बाद वाला हिस्सा है, प्रेडिकेट वाला हिस्सा है, वो ऐसा कैसे लिखेंगे। एग्जाम्पल, राम और मोहन, यहाँ पर अलग अलग सब्जेक्ट हो गए। Can not play football can not play football ये दोनों जो बाद वाला हिस्सा है सब्जेक्ट के बाद वाला जो हिस्सा है, वो क्या है? सब्जेक्ट के बाद वाला हिस्सा आप देख सकते हैं सिमिलर है। तो ये तो ऐसा कैसे ही रखेंगे, लेकिन जो सब्जेक्ट है, ये दो जो सब्जेक्ट है, इसे हम एंड से जोड़ देंगे। देखिए यहाँ पे हमने एंड से जोड़ दिया जोड़ दिया, Ram and Mohan can not play football. समझ गए होंगे ये कॉन्सेप्ट? मेरा मतलब आप समझ गए होंगे कि दोनों सब्जेक्ट, दोनों वाक्यों के सब्जेक्ट अगर अलग अलग हैं, प्रेडिकेट समान है, मतलब जो सब्जेक्ट के बाद वाला हिस्सा है वो तो समान है, सब्जेक्ट अलग अलग है, तो सब्जेक्ट को जोड़ देंगे एंड से। अगर यही कॉन्सेप्ट उल्टी होकर आ गई, सब्जेक्ट तो वाक्यों के एक हो लेकिन प्रेडिकेट जो बाद वाला हिस्सा है वो अलग अलग है, तो उसे एंड से जोड़ देंगे। बाद वाले हिस्से को अब एंड से जोड़ देंगे। कैसे? She likes sweet, she likes fruits, तो sorry Sita likes sweets, she likes fruits. Sita के लिए सी यूज है, दोनों एक ही हैं, तो सीता पहले यूज किया, फिर जो बाद वाला हिस्सा है ये वाला, इसे हम एंड से जोड़ देंगे, लाइक्स फ्रूट एंड स्वीट्स। अब ये जो बाद वाले हिस्से हैं हमने ये एंड से जोड़ दिए। दोनों के सब्जेक्ट एक हैं, अगर दोनों के सब्जेक्ट एक हैं तो बाद वाले हिस्से को जोड़ देंगे एंड से। दोनों के सब्जेक्ट अलग-अलग हैं, दोनों के सब्जेक्ट अलग-अलग हैं तो ये एंड से जोड़ देंगे। आई होप ये भी कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होगी होगी। आप ये अपनी कॉपी पर नोट कर लेना। और एक्सरसाइज नंबर, आपको एक्सरसाइज नंबर 23 करनी है। कोई भी क्वेरी है पूछ सकते हैं। आपके सामने सेंटेंस एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं, बहुत मेहनत से आपके लिए नोट्स बनाए हैं, तो इन्हें यूटिलाइज करना आप सभी के हेल्पफुल होगी। Thank you very much, bye bye, stay tune with Shobhit Agarwal classes. जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you very much, bye bye.